हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ हरीश। तो आज के वीडियो में बात करने वाले D Pharmacy 2nd Year के फार्मास्यूटिक सेकंड इस सब्जेक्ट के सभी चैप्टर के इंपॉर्टेंट MCQ आज कवर करेंगे और डिस्कस भी करेंगे। ये MCQ सभी चैप्टर्स में से जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट MCQ है वो कलेक्ट किए गए हैं यहाँ पर, जिससे कि आपको फाइनल ईयर के ऑनलाइन MCQ exam में हेल्प हो। उससे पहले अगर चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल को दबा देना। जैसे आप सब्सक्राइब लाइक करते हो तो मुझे मोटिवेशन मिलता है इस तरह के फ्री वीडियोज़ बनाने में। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले ही एक रिक्वेस्ट करूँगा अपने सभी दोस्तों में शेयर कर देना इस वीडियो को, जिससे कि उनको भी इस फ्री वीडियो का लाभ मिले। So let's start our lecture. So देखो दोस्तों, इसमें सभी मिक्स्ड लिए गए MCQ है। सो अब मैं आपको एक रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए, तभी आपको बहुत अच्छे से हेल्प हो, हो जाएगी। मुझे लगता है कि अगर आप इसमें कुछ अपना थोड़ा सा समय देते हो तो फार्मास्यूटिक सेकंड का आपकी बहुत अच्छी तरह से preparation इस वीडियो से हो जाएगी। तो सबसे पहला देखते हैं MCQ, जो भी क्वेश्चन है, suppositories are prepared by following method. तो उसमें rolling method, fusion method, cold compression method और ट्राइचुरेशन मेथड। आप सबको पता है कि जो भी सपोजिटरीज है वो ट्राइचुरेशन मेथड से बनाई जाती है। रोलिंग मेथड वगैरह जो भी है सभी अलग अलग, मतलब जैसे पैसाजरीज वगैरह बनाने के लिए भी यूज़ किए जाते हैं उन मेथड्स को। फ्यूजन मेथड भी अलग, कोल्ड कॉम्प्रेशन मेथड भी उधर ही यूज़ की जाती है। सो यहाँ पर आपका आंसर क्या है, ट्राइचुरेशन मेथड। सपोजिटरी किस मेथड से बनाई जाती है, ट्राइचुरेशन से। तो नेक्स्ट है dash dash are known as wafer capsule. तो आप सबको पता है सैचेट्स are the sachets को हम वाफर कैप्सूल बोलते हैं। नेक्स्ट है dash dash are are inhaled into nostril for for its bronchodilator, decongestant and antiseptic action. Antiseptic action. तो थर्ड इसका ऑप्शन है स्नफ। सब आपको पता है कि उसको हम नॉस्ट्रिल से उसको इनहेल करते हैं, सैचेट्स को इनहेल नहीं करते, डेंटिफ्राइजेस को भी इनहेल नहीं करते। सो, उसका अल्टीमेटली आंसर स्नफ है। सो फोर्थ क्वेश्चन है give the following which are the correct storage condition for syrup. Syrup का आप सबको पता है 25 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा टेम्परेचर में उसको स्टोर नहीं करते, सबसे पहला ही उसका आंसर है। Next, linctus are viscous liquid preparation used for relief of cough. आप सबको पता है लिंक्टस हम कफ के लिए यूज करते हैं, अस्थमा एलर्जी पेन में उसका कुछ यूज नहीं होता। Dash dash are the usually applied to the skin with friction and rubbing liniments. So linctus और लिनिमेंट में आपका कंफ्यूजन होता है, यहाँ पर दोनों MCQ ऊपर नीचे ही लिए गए जिससे कि आपका कंफ्यूजन ना हो। तो लिंक्टस पेन कफ के लिए और लिनिमेंट्स एक्सटर्नल यूज करते हैं हम विथ फ्रिक्शन हमारे स्किन पर। तो सेवन्थ क्वेश्चन है dash dash is a pleasing pleasing in appearance. तो नॉन फ्लोकुलेटेड सस्पेंशन जो भी होते हैं प्लीजिंग इन अपीयरेंस होते हैं। सो नेक्स्ट uh, जो भी क्वेश्चन है, in dash dash suspension sediment is loosely packed and does not form a hard cake. तो नॉन फ्लोकुलेटेड में क्या होता है कि जो भी सेडिमेंट होता है वो लूजली पैक होता है और uh, जो भी उसमें जो भी क्या है हार्ड केक भी फॉर्म नहीं करते।
सो नेक्स्ट जो भी क्वेश्चन अभी flocculated suspension suspension rate of sedimentation is high. तो जो भी फ्लोकुलेटेड सस्पेंशन होता है उसका जो भी सेडिमेंटेशन रेट होता है उसका हाई होता है। आप सबको पता है कि फ्लोकुलेटेड नॉन फ्लोकुलेटेड आप डिफरेंस देखोगे, उस डिफरेंस में आप सबको टॉपिक आपको कवर हो जाता है। Give the following are the common used as a flocculating agent, उसका एग्जांपल है मिथाइल पैराबेन। आपको एग्जांपल पर भी थोड़ा फोकस करना पड़ेगा जब आप पढ़ाई करते करोगे तो एग्जाम्पल वगैरह अच्छी तरह से देख देखा करो। सो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, give the follow give the following are used as a suspending agent except. तो उसमें जो भी क्वेश्चन क्या है सबसे पहले समझ लीजिए। एक्सेप्ट जैसे वर्ड आप आ, मतलब गड़बड़ी में पढ़ते नहीं और फिर गलत आंसर लिख देते हो, तो क्वेश्चन MCQ की यही स्ट्रैटेजी स्ट्रैटेजी होती है कि आपको फुल कॉन्सेंट्रेशन के साथ MCQ पढ़ना होता है, वरना आप कंफ्यूजन में आंसर आता है फिर भी गलत लिखते हो। यहाँ पर एक बात बताना चाहूँगा, टेलीग्राम पर हम यहाँ पर क्विज जो भी है डालते रहते हैं MCQ की, जिससे कि आप टाइम पास करते करते और समय निकल कर भी आप क्या कर सकते हो, आपका preparation कर सकते हो। तो टेलीग्राम पर ज़रूर फॉलो कीजिए, चैनल पर फॉलो कीजिए, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। तो यहाँ इसका आंसर क्या है, यहाँ पर जो भी है सभी क्या है suspending agent, clay, aluminium hydroxide, colloidal silicon, सिर्फ सोडियम ऑलिसेट क्या है कि ये सस्पेंडिंग एजेंट नहीं है, इसका आंसर हुआ। तो नेक्स्ट है thickening agent are use to stabilize suspension. आप सबको पता है कि थिकनिंग एजेंट का यहाँ पर यूज क्या होता है, स्टेबलाइज करना सस्पेंशन को। नेक्स्ट है water oil by water type emulsion are prepared for internal use. आप सब ये भी सब इंपॉर्टेंट है कि oil by water internal use के लिए प्रेफर्ड करते हैं। Ointment are prepared by following method, trituration method except, sorry यहाँ पर भी देखो कि एक्सेप्ट कौन से fusion method, chemical method, bottle method, ये सब क्या है ऑइंटमेंट के मेथड है। और ट्राइचुरेशन मेथड किसका होता है, हमने देखा यहाँ पर सबसे पहले देखा था कि सपोजिटरीज का था ट्राइचुरेशन मेथड, तो एक्सेप्ट मतलब ये मेथड ऑइंटमेंट के preparation के लिए यूज नहीं की जाती। नेक्स्ट है in which test ampoules are dipped in one percent solution methylene blue in vacuum chamber. Leakage test आप सबको होता है सबसे सिंपल एक लीकेज टेस्ट को हम किस टेस्ट में यही सॉल्यूशन यूज करते हैं, one percent solution methylene blue. Next है give the following test for identification of emulsion except the dye test, conductivity test, fluorescent test, ये सभी टेस्ट हम इमल्शन के आइडेंटिफिकेशन के है। क्लैरिटी टेस्ट उसकी टेस्ट नहीं है, सिर्फ पैरेंटरल में आती है क्लैरिटी टेस्ट। सो नेक्स्ट है give the following are oil by water type of emulsing agent except. तो यहाँ पर भी एक्सेप्ट ये मतलब क्या है कि oil by water type emulsing agent है, तो सिर्फ सिर्फ ये नहीं है, मतलब कौन सा नहीं कि आकेशिया है, ट्रैगागांथ है, ट्राइथलम और है एजेंट है, पर सॉर्बिटॉल मोनोस्ट्रेटेड ये नहीं है। सो यहाँ इसका आंसर होगा। Next the following are the emulsifying agent except, नीचे जो भी दिए सभी इमल्सिफाइंग एजेंट सिर्फ कौन सा नहीं, मतलब लेनोनिन नहीं, ट्रेगाकांत, Polysorbate sixty, sodium oxide, ये सभी क्या है, इमल्सिफाइंग एजेंट है। लैनोलिन ये क्या है कि इमल्सिफाइंग एजेंट नहीं, नहीं है। तो लैनोलिन क्या है इसके बारे में मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। तो यहाँ पर क्या है क्वेश्चन, एल यहाँ पर एल एच एल बी का मुझे ना आपको फुल फॉर्म बताना है। सॉरी मैं बता दूँ, hydrophilic lipophilic balance volume of sodium lauryl sulphate is forty. So अभी नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। और एक बात बताना चाहूँगा, इंस्टाग्राम पर भी बहुत सारे क्विज हम बनाते रहते थे, इंस्टाग्राम पर जरूर फॉलो कीजिए और अपने सभी दोस्तों में शेयर कर देना, जिससे कि आप अपने टाइम पास के वक्त भी अपने को क्विज सॉल्व कर सकते हैं और वहाँ पर आपको अपडेट मिलते रहते हैं। Which method are used for preparation of emulsion on small scale. तो यहाँ पर कौन कौन से मेथड है कि जिससे कि हम इमल्शन को स्मॉल स्केल पर प्रिपेयर करते हैं। Gum method, wet wet gum method, dry gum method, bottle method, ये तीनों जो भी मेथड है आप सबको पता है कि जो स्मॉल स्केल इमल्शन बनाने के लिए यूज किए जाते हैं, इसलिए आंसर क्या हुआ, ऑल ऑफ these. Next है politics are also known as, उसका कैटाप्लाज्म आप सबको पता ही भी है कि पॉलिटिक्स को क्या कहते हैं हम, कैटाप्लाज्म। नेक्स्ट है antiperspirant are use to reduce. तो यहाँ पर क्या है, बॉडी ऑर्डर, मतलब एंटीपर्सपिरेंट मतलब सेंट याद रख देना, परफ्यूम याद रख देना। एंटीपर्सपिरेंट मतलब क्या है, या क्या करते हैं आपके बॉडी का जो भी ऑर्डर है गंदे वो आने नहीं देते, कम करते। What what is used as opacifying agent in face powder. So यहाँ पर क्या है, फेस पाउडर में ओपेसिफाइंग एजेंट किसको यूज करते हैं, तो टिटेनियम डाइऑक्साइड। I think ये चैप्टर आपका हुआ भी होगा नहीं भी हुआ होगा कुछ कॉलेज में। सो लास्ट में आता है। सो नेक्स्ट है कॉस्मेटिक में, तो following are the liquid dosage form except. Liquid dosage form में सिर्फ कौन सा नहीं, यहाँ पर eye drop, nasal drop, ear drop सभी क्या है लिक्विड है, पर पिल्स क्या है वो पिल्स लिक्विड नहीं है। सो आई होप आपको ये सभी वीडियोस हेल्प कर रहे हैं। कमेंट बॉक्स में जरूर अपना जो भी सजेशन है और आपको जो भी अभिप्राय मुझे देना, आपके कमेंट्स मुझे बहुत मोटिवेट करते हैं। Which part of the prescription contain direction of the prescriber of the pharmacist, मतलब प्रिस्क्रिप्शन में ऐसा कौन सा पार्ट होता है कि जिसमें फार्मासिस्ट को डायरेक्शन दिया गया होता है। तो इंस्क्रिप्शन में which contain direction of the prescriber of the pharmacy, मतलब फार्मासिस्ट को वहाँ पर डायरेक्शन दी गई दी गई जाती है, जिसमें कि which part of the prescription contain direction of the prescriber of the pharmacist. I, I, मुझे एक बार फिर से रीड करने दो, मुझे थोड़ा कंफ्यूजन लग रहा है इसमें। Which part of the prescription contains direction of the prescriber of the pharmacy, मुझे थोड़ा कंफ्यूजेबल लग रहा है, मुझे कमेंट बॉक्स में बताना एक क्वेश्चन। तो इंस्क्रिप्शन बताइए, इंस्क्रिप्शन में तो आप सबको पता है सभी कंटेंट्स होते हैं, उसमें इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। और, और एक बात, फार्मासिस्ट को डायरेक्शन जो भी दी जाती है मुझे लगता है सब्सक्रिप्शन में हो जाती है, मतलब फार्मासिस्ट को फिजिशियन बताता है कि सब्सक्रिप्शन पार्ट में कि आपको कितने आ, मतलब डोज बनाने, किससे बनाने। थोड़ा कंफ्यूजेबल क्वेश्चन है, तो मुझे आपका अभिप्राय बताना है इसमें। तो नेक्स्ट क्या है, the member membrane filtrate having pore size zero point eight M is the best filtrate medium to remove any foreign particle. Membrane filtrate size इसको भी याद रखो, इंपॉर्टेंट है, 0.8 U M. So U M का फुल फॉर्म भी मुझे बताना नीचे कमेंट बॉक्स में। तो मेम्ब्रेन फिल्ट्रेट की कितनी है, उसका सेकंड है, उसका answer 0.8 capital U small M. So next है question prepared preparation, preparation used for the eye are called as ophthalmic preparation. नाम में उसका पैरेटल टॉपिकल, तो टॉपिकल हम स्किन पर, पैरेटल इंटरनली और ऑप्थेल्मिक मतलब ही आई के लिए यूज करने, करने जो भी करते हैं वो। Hydrous wool fat also known as lanolin. यहाँ पर लेनोलिन के बारे में मैंने पिछले, पीछे कुछ क्वेश्चन में बोला था कि लेनोलिन क्या है, इसके बारे में बोला था, उसको, उसको क्या कहते हैं, हाइड्रस वूल फैट, उसका मीनिंग है। तो H B L hydrophilic lipophilic balance value range for detergent is 13 to 15। सबसे मतलब मैक्सिमम होती है उसका H B L value, H L B value sorry, तो 13 टू 15 है। इंपॉर्टेंट है सभी क्वेश्चन, मुझे लगता है अच्छी तरह से बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे आपको बहुत आइडिया आने आने वाली है और आपको 50% स्टडी तो हो सकता है इससे। Dash dash are the substance which reduces the interfacial tension between the immiscible liquid. Solubilizing agent, solubilizing agent क्या करते हैं कि इंटरफेशियल जो भी टेंशन है वो भी कम करते हैं। आई थिंक यहाँ पर इमल्सिफाइंग एजेंट भी आंसर आ सकता है इसका, थोड़ा सा मतलब ये 100% करेक्ट MCQ मुझे लगता नहीं। सो ये भी इंटरफेशियल टेंशन तो ये भी रिड्यूस करते हैं मतलब इमल्सिफाइंग एजेंट। सो नेक्स्ट है which is the labelling requirement for suspension. So next shake well suspension हो तो आप सबको पता है कि shake well before use. Which parameter are used for evaluation of suspension. Suspension को इवैल्यूएशन के लिए कौन कौन से पैरामीटर यूज करते हैं? Determination of rate of sedimentation, viscosity, zeta potential, ये सभी क्या है उसके डिटर मतलब इवैल्यूएशन के पैरामीटर से, इसलिए ऑल ऑफ दिस उसका आंसर हो गया। तो 35 question, in flocculated suspension the rate of sedimentation is high. Flocculated में सेडिमेंटेशन रेट तो ऑफकोर्स हाई ही होता है। Rate of sedimentation expressed in Stokes law. Which vehicle is good for throat pains? Glycerol. Glycerol आप सबको पता है कि स्टिक, uh, आपके स्टिक हो जाता है, आपके मतलब ज़्यादा देर के लिए रह, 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 रहता है थ्रोट में। तो which alcoholic and oily preparation is intended for the intended for use with friction. Linctus linctus को हम फ्रिक्शन के साथ यूज करते हैं। Powder are more stable than the dash dash dosage form. Liquid से भी ज़्यादा पाउडर स्टेबल होते हैं। Which instruction are required on the label of powder of uh, powder for dusting powder for external use only. Next dash dash is deliquescent substance. Directly answer लेता हूँ। Deliquescent substance are absorbed the uh, moisture from the atmosphere and turn to liquid form. मतलब डेलिक्वेशन uh, जो भी सब्सटेंस उसका कोई एग्जाम्पल होगा आपको याद तो मुझे बता देना कि उसका क्या है कि वो क्या करते हैं एटमॉस्फेरिक जो भी एटमॉस मॉइस्चर होता है उसको एब्सॉर्ब करते हैं, लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं। Dash dash is a powder used to clean the teeth with the help of toothbrush. Dentifrice, dentifrice का यूज ही हुआ था टूथब्रश, आप सबको पता है।
So dash dash is a unit solid uh, dosage form of drug in which drug is enclosed in the tasteless sheet. क्या sachet, sachets are the unit dosage form uh, which drug enclosed in tasteless sheet. Tasteless sheet में उसको क्या करते हैं हम, सैचेट्स को क्या करते हैं, एनक्लोज्ड करते हैं। नेक्स्ट है dash dash is the condition when the patient continue to be under psychic and physical dependency on the drug. Addiction में वही होता है कि मतलब फिजिकली और साइकोलॉजिकल वो डिपेंड हो जाता है, जैसे कि गांजा है, हीरोइन है, अभी तो बहुत कुछ चल रहा है इसके बारे में तो आप देखते ही होंगे, गांजा गैंग। सो नेक्स्ट है dash dash is the condition when an usually large dose is required to produce an effect has been produced by normal doses. मतलब अगर ऐसे कौन सी कंडीशन है जिसमें कि आपको नॉर्मल डोज से वो ज़्यादा डोज की रिक्वायरमेंट होती है, और तो टॉलरेंस, टॉलरेंस आपको पता है कि एक ड्रग को रिपीटेडली एडमिनिस्टर करते रहते तो इफेक्ट कम दिखाता है, आपको डोज बढ़ाना पड़ता है। जैसे कि स्टार्टिंग में आप कोई जो भी बेवड़ा होता है, दारू कम पीता है, मतलब थोड़ी सी पीता है तो, तो भी वो शक्तिमान बन जाता है, तो बेवड़ा शक्तिमान बन जाता है, पर बाद में उसको डोज बढ़ाना पड़ता है, मतलब बॉटल के बॉटल वो खाली करता है फिर भी वो शक्तिमान नहीं बन पाता। सो मतलब क्या है कि बार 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 वो रिपीटेड एडमिनिस्टर करता रहता है तो उसका जो भी इफेक्ट है वो वहाँ पर टॉलरेंस क्रिएट होता है, वहाँ पर ड्रग की रिक्वायरमेंट वहाँ पर हमें बढ़ानी पड़ती है। Dash dash is the branch of medicine which deals with the dose of the drug. Posology, posology का डेफिनेशन ये है कि डोज के रिलेट, डोज का मतलब पोसोलॉजी मतलब ये डोज और डोसेज, मतलब डोज कितना देना है, किससे कैसे देना है। सो नेक्स्ट the combination of drug enhance the therapeutic effect is called synergistic. मतलब दो ड्रग अगर कॉम्बिनेशन में देते हैं उसका इफेक्ट बढ़ जाता है तो उसको हम सिनर्जिस्टिक इफेक्ट करते हैं, अगर कम हो जाता है तो एंटागोनिस्टिक कहते हैं। तो नेक्स्ट है which types of container are used for single dose parenteral. Ampoules में ही सिंगल डोज पैरेंटरल हम यहाँ पर स्टोर करते हैं। तो question which is the correct English translation of statim, statim every night. आज ही मुझे तो आज ही पता चला है, सॉरी। स्टार्टिंग मतलब एवरी नाइट। अभी नेक्स्ट है, अभी following, following is the example of surfactant, surfactant except. तो नीचे जो भी एग्जांपल है वो सर्फेक्टेंट है, सिर्फ एक नहीं है, वो कौन सा है देखो, सोडियम लॉरेंट सल्फेट क्या है कि सर्फेक्टेंट है, डायक्टल सोडियम सल्फा, सल्फोसिनेट वो भी क्या है सर्फेक्टेंट है, बस सोडियम कार्बोक्सिल मिथाइल सर्फेक्टेंट नहीं है, क्या है इसके बारे में कमेंट बॉक्स में बता। तो नेक्स्ट अभी क्वेश्चन देखते हैं, elixir are the sweetened hydroalcoholic solution. Elixir क्या है, स्वीटेंड है, हाइड्रो अल्कोहलिक सॉल्यूशन है। Syrup cannot be sterilised by autoclaving process, they can decomposed by heat. मतलब सिरप यहाँ पर सेंसिटिव है और डिकम्पोज हो जाते हैं हीट से। सो नेक्स्ट है what is the pH of human, human tear का पीएच याद रखो seven point four, sorry seven point four. Next है an antimicrobial preservative commonly used for nasal solution is बेंजाल अल्कोनियम क्लोराइड। मतलब एंटी माइक्रोबियल प्रिजर्वेटिव जो भी नेजल सोल्यूशन में यूज़ करते हैं उसका क्या नाम है, बेंजाल अल्कोनियम क्लोराइड। मतलब इसकी तरह के अगर और भी प्रिजर्वेटिव के अलग अलग क्वेश्चन आ सकते हैं तो आपको सभी के प्रिजर्वेटिव आपको शॉर्ट में देखने पड़ेंगे, उसको याद रखना पड़ेगा। Addition of sodium chloride and sodium oleate emulsion will be destabilize the emulsion. मतलब एडिशन के sodium chloride and sodium oleate को एक साथ मिक्स कर दिया तो स्टेबलाइजेशन नहीं होता, डिस्टेबलाइज हो जाता है वो इमल्शन। सो नेक्स्ट है which of the following is a synthetic emulsifying agent. इस सिंथेटिक इमल्सिफाइंग एजेंट कौन सा है, जिलेटिन नहीं है वो cetrimide synthetic gelatin I think natural है, बेंटोनाइट कौन सा है वो आप मुझे बताओ। So thanks for watching, I hope आपको ये हेल्प हो रहा है। अगर यहाँ तक वीडियो देखा तो मुझे बत, जरूर बताने का आपने लास्ट तक वीडियो देखा है। टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाओ, इंस्टाग्राम पर ज्वाइन हो जाओ और हमेशा कनेक्टेड रहो। So thanks for watching video, मिलते हैं नेक्स्ट में, बाय बाय।